हेलो फ्रेंड साज हम समझेंगे कस्टमर वैल्य प्रोपोजीशन क्या होती है इसका मतलब है total sum of benefits यान कि तमाम का तमाम जो benefits है उसका sum उनको हम add कर ले जो कि एक vendor promise करता है कि customer को मिलेगा जब वो customers payment करेगा किसी चीज़ को खरीदने के लिए तो जो उसको benefits मिलेगा वो तमाम का तमाम सारा का सारा किलाता है customer value proposition यान कि customer कोई कोई भी चीज़ खरीदने के लिए जो उसको pay की उसने कोई भी चीज़ खरीदने के लिए pay किया उसके बतले जो उसको return मिल रहा है वो सारा का सारा customer value proposition के अंदर आ जाता है